झारखंड पुलिस का दौड़ कितने किलोमीटर का होता है? दस किलोमीटर। पुलिस में सबसे छोटा पोस्ट कौन सा है? कांस्टेबल। कांस्टेबल के वर्दी में कितने स्टार होते हैं? Zero star. Jharkhand police का प्रतीक चिन्ह क्या है? इनमें से कोई नहीं। झारखंड में कुल कितने पुलिस जिले हैं? चौबीस। पुलिस में सबसे ऊंचा पद कौन सा है? डीजीपी। पुलिस विभाग में कितने पद होते हैं? सोलह पद। भारत में सबसे ज्यादा पुलिस स्टेशन किस राज्य में है? महाराष्ट्र। झारखंड पुलिस की स्थापना कब हुई थी? 2000 में। झारखंड पुलिस का नारा क्या है? अपराध से रक्षा और सुरक्षा प्रदान करना। झारखंड में कुल कितने पुलिस स्टेशन हैं? 606। झारखंड में कुल आईपीएस अधिकारियों की संख्या कितनी है? एक सौ उनचास। केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? भोपाल में। भारत में कुल कितने थाने हैं? सोलह हजार छह सौ इकहत्तर थाने। झारखंड का सबसे बड़ा थाना कौन सा है? सदर पुलिस स्टेशन। झारखंड पुलिस के वर्दी का रंग कैसा होता है? खाकी। झारखंड की राजधानी रांची कब बनी? 2000 में। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी सिंहभूम। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी सिंहभूम। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है? लोहरदगा जिला। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है? रामगढ़। झारखंड का सबसे गरीब जिला कौन सा है? चतरा। झारखंड का सबसे अमीर जिला कौन सा है? पूर्वी सिंहभूम। झारखंड में तेल शोधक कारखाना कहाँ है? बोकारो में। झारखंड को पहले किस नाम से जाना जाता था? कुकरा। थाने का मालिक कौन होता है? एसएचओ।
दरोगा की वर्दी पर कितने स्टार होते हैं? दो स्टार। झारखंड दरोगा में भर्ती के लिए कितनी उम्र चाहिए? बीस से सैंतीस वर्ष। झारखंड में सर्वाधिक कोयला भंडार कहाँ है? राजमहल में। झारखंड की सबसे लंबी नदी कौन सी है? सोन नदी। झारखंड की स्थापना कब हुई थी? 15 नवंबर सन 2000 में। झारखंड में हीरा किस जिले में पाया जाता है? रांची में। झारखंड में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी। झारखंड का प्रमुख लोकगीत क्या है? संथाल। झारखंड में पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? 1872 में। झारखंड की उपराजधानी कहाँ है? दुमका में। झारखंड में मक्का की फसल किस जिले में सबसे अच्छी होती है? पलामू जिले में। झारखंड में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? अर्धपर्णपाती। एक एकड़ कितने बीघा जमीन को कहते हैं? इसका आंसर जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, या फिर आपके मोबाइल स्क्रीन पर दो वीडियो और दिख रही होगी। उन दोनों वीडियो में से किसी भी वीडियो पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि एक एकड़ में कितने बीघा जमीन होता है।